दस ग्राम की मात्रा में आपको sahjan के पत्ते को ले लेना है और पाँच ग्राम की मात्रा में कच्ची हल्दी को ले लेना है। इन दोनों को बारीक पीस लेना है। बारीक पीस लेना है। पीसने के बाद आपको ले लेना है पाव लीटर गाय का दूध। गाय के दूध के अंदर इसको डाल देना है। ये जो सामग्री पीस के आप तैयार किए हो, गाय के दूध के अंदर आपको डाल देना है। गाय के दूध के अंदर डालने के बाद आपको करना क्या है, हल्का सा गुनगुना कर देना है। गुनगुना करने के बाद आपको पी जाना है कंटिन्यू इक्कीस दिन तक। नमस्कार दोस्तों, मैं प्रेमनाथ वर्मा, आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Jadi Buti ka desi nuskha में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आप इसे देख रहे हैं, इस औषधि को देख रहे हैं तो जानते भी होंगे, अगर नहीं जानते तो मैं क्या करने के लिए बैठा हूँ आपको बताने के लिए। दोस्तों, आप इसको देख लीजिए और पहचान लीजिए। दोस्तों, ये औषधि जो है ये बहुत ही कारगर औषधि है। इस औषधि का इस्तेमाल करके बहुत सारी बीमारियों को बिल्कुल जड़ से ख़त्म किया जा सकता है इस औषधि का इस्तेमाल करके। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि हमारे बहुत से भाई ऐसे हैं, बहुत सी माताएं ऐसी हैं कि जिनको प्रॉब्लम होती है एलर्जी की, कि उनके पूरे बॉडी में हल्की हल्की खुजली होती है और खुजली के साथ साथ हल्के हल्के छोटे छोटे बिल्कुल दाने निकलने लग जाते हैं अगर एलर्जी होती है तो। तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे कि एलर्जी अगर हो रही है आपको तो इस औषधि का इस्तेमाल करके उस एलर्जी जैसी बीमारी को बिल्कुल जड़ से कैसे ख़त्म करना है। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये औषधि जो है इसका नाम क्या है। दोस्तों, इसका नाम है sahjan. Sahjan तो आपको पता है कि हमारे पूरे भारतवर्ष में पाया जाता है, अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नाम से भी जाना जाता है। तो आपके यहाँ पे किस नाम से जाना जाता है आप कमेंट में ज़रूर बताना। तो उसके लिए आपको एलर्जी जैसी बीमारी को जड़ से ख़त्म करने के लिए आपको इस औषधि का इस्तेमाल करना पड़ेगा, तब आपकी एलर्जी जैसी बीमारी बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, इसके, इसका इस्तेमाल कैसे करना है एलर्जी को ख़त्म करने के लिए, तो आपको इसके पत्ते को ले लेना है। दस ग्राम की मात्रा में आपको sahjan के पत्ते को ले लेना है और पाँच ग्राम की मात्रा में कच्ची हल्दी को ले लेना है। इन दोनों को बारीक पीस लेना है। बारीक पीस लेना है। पीसने के बाद आपको ले लेना है पाव लीटर गाय का दूध। गाय के दूध के अंदर इसको डाल देना है। ये जो सामग्री पीस के आप तैयार किए हो गाय के दूध के अंदर आपको डाल देना है। गाय के दूध के अंदर डालने के बाद आपको करना क्या है, गुनगुना कर देना है। गुनगुना करने के बाद आपको पी जाना है कंटिन्यू इक्कीस दिन तक। इक्कीस दिन तक आप पी लेते हो इस औषधि को, तो मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि आपके अंदर जो भी एलर्जी जैसी बीमारी है वो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। जो फोड़े फुंसी हो रहे हैं वो भी बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएंगे एलर्जी की वजह से। तो जितने मात्रा में बताया गया उतने ही मात्रा में आपको इस औषधि का इस्तेमाल करना है और जैसे बताया गया आपको उसी प्रकार से इसका इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों, ये रही आज की जानकारी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। दोस्तों, फिर मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।